जयकारा शेरां वाली दा बोल साचे दरबार की जय। माँ के नवरात्रे चल रहे हैं और 22 अक्टूबर दिन रविवार को अष्टमी है। इस दिन माँ गौरी की पूजा की जाती है। माँ गौरी ने शिवजी को बहुत तपस्या करके पाया था। माँ के ऊपर पेड़ पौधे, मिट्टी सब लग गए थे तो शिवजी प्रकट हुए थे और उन्होंने माँ को दर्शन दिए थे और माँ गौरी को अपनाया था। माँ गौरी भक्त की सभी मनोकामनाओं को पूरा करती है। अष्टमी के दिन माँ की पूजा पूड़ी, चने और हलवे से की जाती है। इस दिन कन्याओं का पूजन किया जाता है। ग्यारह वर्ष तक की कन्या का पूजन सर्वश्रेष्ठ माना गया है। दो वर्ष से लेकर ग्यारह वर्ष तक की कन्याओं का पूजन किया जाता है और अपनी समर्थ्या के अनुसार कन्याओं को भेंट दी जाती है। कन्याओं को चुन्नी अवश्य ही अर्पण करनी चाहिए और उनके सिर पर बड़े ही आदर से हर कन्या के सिर पर चुनरी देनी चाहिए। इससे माँ बहुत ही प्रसन्न होती है और केतु ग्रह शांत होता है। इस दिन कन्याओं को चूड़ियाँ भेंट करनी चाहिए। इससे घर में कभी भी अन्न धन वैभव की कमी नहीं रहती। अष्टमी के दिन कन्याओं के पैर धोकर उसी पानी को सारे घर में छिड़कना चाहिए तो घर में कभी भी दरिद्रता नहीं आती। एक थाली या कोई छोटा सा टब ले लेना चाहिए, उसमें सभी कन्याओं के पैर धोने चाहिए। फिर उस पानी को घर की चौखट पर और घर में हर जगह छिड़कना चाहिए, सिवाय बाथरूम के ये पानी हर जगह छिड़कना चाहिए। और थोड़े से सिक्के कटोरी में लेने चाहिए और उन सिक्कों पे सभी कन्याओं के हाथ आशीर्वाद स्वरूप लगवा लेने चाहिए तो वो एक तरह से खजाना बन जाता है। जब हम इस तरह करते हैं तो फिर हमारे घर में धन की कभी भी कमी नहीं होती। फिर उस कटोरी को वहाँ रखना चाहिए जहाँ आप अपना धन रखते हैं, तो घर में कभी भी अन्न, धन, वस्त्र, गहना किसी चीज़ की कमी नहीं होती। माँ गौरी भक्त की सभी मनोकामनाओं को पूरा करने वाली है।
माँ अष्टमी के दिन सभी भक्तों के रोग दोष सब समाप्त कर देती है। अगर सच्चे मन से माँ से प्रार्थना की जाए तो माँ अवश्य ही सुनती है। अगर कोई रोग है, घर में कोई बीमार है तो माँ की पूजा सच्चे मन से करनी चाहिए। और इस दिन फिर कन्या पूजन जो किया जाता है, उसके फलस्वरूप माँ उस रोग को दूर कर देती है और रोगी फिर से स्वस्थ हो जाता है। अष्टमी के दिन माँ बहुत ही प्रसन्न होती है और जो भी भक्त श्रद्धा से माँ के आगे माथा टेकते हैं, उसकी सभी मनोकामनाएँ माँ पूरी करती है और रोग दोष सब शांत करती है। बोलो माँ गौरी की जय।